हाय फ्रेंड्स, आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ एकदम मज़ेदार और नई रेसिपी जिसे आपने पहले कभी नहीं ट्राई किया होगा। ये स्नैक्स आप देख सकते हैं, देखने में कितना यमी लग रहा है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। तो कभी भी आपको हल्की फुल्की भूख लगे या आपके घर में कोई पार्टी हो और आप एक अच्छा सा स्नैक्स सोच रहे हैं ना, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनाना बहुत ही सिंपल है, घर में रखे हुए सामान से ही बना सकते हैं और मिनटों में बना सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए फटाफट से इस यम्मी सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे हमें लेना है पोहा। तो पोहा आप कोई भी ले सकते हैं, मोटे वाला या पतले वाला। मैंने यहाँ पे ये पतले वाला एक कप पोहा लिया है। इसे हमें अच्छे से धो लेना है। धोने से क्या होगा, पोहा सॉफ्ट हो जाएगा और अच्छे से इस तरीके से इसको धोएंगे, मसलते हुए धोना है। और धोने के बाद बस इसे किसी भी छन्नी में हमें धोना है, पानी के अंदर डाल के नहीं धोना है। अच्छे से धोने के बाद इसको हम थोड़ी देर के लिए ऐसे ही साइड में रख देंगे, जो भी इसका एक्स्ट्रा पानी होगा ना वो निकल जाएगा। दूसरी साइड हमें चाहिए उबले हुए आलू। तो यहाँ पे मैंने दो आलू लिए थे जिनको मैश कर लिया है। और आलू भी ना आपको ठंडे वाले लेने हैं, एकदम गरम-गरम नहीं लेने हैं। पहले आप आलूओं को उबाल लीजिए और उन्हें अच्छे से ठंडा कर लीजिए, उसके बाद इसमें यूज़ कीजिए। आलूओं के अंदर हम डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसी के साथ एक बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स और इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे। मसाले बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, बहुत ही थोड़े-थोड़े डालेंगे। एक चौथाई चम्मच हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर। साथ ही में हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे और दो चुटकी हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि चिली फ्लेक्स भी यूज़ किए हैं तो बहुत चटपटा हो जाएगा। साथ ही में डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। तो पहले हम क्या करेंगे, सारे मसालों को ना आलूओं में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आलूओं को ना आपको अच्छे से मैश कर लेना है। इसमें साबुत आलू बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, इस बात का आपको। आप चाहें तो आलूओं को कद्दूकस भी कर सकते हैं या फिर इस तरीके से हाथों से भी मैश कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आलूओं को मैंने अच्छे से मैश कर लिया है, इसमें साबुत आलू बिल्कुल भी नहीं है। और दूसरी साइड जो हमने पोहा रखा हुआ था साइड में, उसका सारा पानी अच्छे से निकल गया है और पोहा भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो पोहे को आप इस तरीके से मसलेंगे ना तो ये देखिए ये भी अच्छे से मैश हो रहा है। तो बस इन्हें भी हम आलूओं के अंदर मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखें पोहे के अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, सारा पानी निकल जाना चाहिए, नहीं तो क्या है ये जो डो है काफ़ी लिक्विड बनेगा और बनाने में आपको दिक्कत होगी। इसे भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा मिक्सचर रेडी है। अब हाथों को पहले आप अच्छे से साफ़ कर लें, उसके बाद इसके ऊपर बहुत ही थोड़ा सा तेल लगा लें और अब इसे हम शेप देंगे। इस तरीके से पहले थोड़ा सा लेंगे और गोल ऐसे करेंगे और इसको हम पेड़े की शेप देंगे। बस आपको ध्यान रखना है ये बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ के नहीं बनाने हैं, इसी तरीके से छोटे साइज़ के बनाने हैं। आप चाहें तो ये शेप दे दें जो मैंने दी है पेड़े वाली, या आप चाहें तो नॉर्मल बॉल्स भी इनकी बना सकते हैं। जैसी भी शेप आपको पसंद है वो शेप आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैं इस तरीके से बहुत ही सिंपल सा बना रही हूँ। हल्के हाथों से इसको ऐसे गोल करेंगे और धीरे से इसको ऐसे दबा देंगे। तो पहले ना सारे पेड़े हम बना के रेडी कर लेंगे कुछ इस तरीके से।
और अब हम इन्हें स्टीम करेंगे तो उसके लिए आपको क्या करना है, पहले ही किसी बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रख देना है। मैंने ये कढ़ाई का यूज़ किया है, इसमें पानी को अच्छे से गर्म करने के लिए रख दिया है। आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ रहा है। अब उबलते पानी के अंदर हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच सरसों का तेल या कोई भी तेल आप यूज़ कर सकते हैं। और फिर हम इसके ऊपर ये प्लेट रख देंगे, जिसके अंदर भी आपको इसे सेट करना है वो प्लेट आप ऐसे रख दीजिए। गैस की फ्लेम को कर देंगे मीडियम पे और ढक के हम इसे 10 से 12 मिनट के लिए पकाएंगे। बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं पकाना, घड़ी देख के आपको 10 से 12 मिनट के लिए इसको पकाना है। 12 मिनट के बाद आप देखेंगे ये अच्छे से स्टीम हो गए हैं और थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं। अभी अगर आप इन्हें गरम-गरम में हाथ लगाएंगे ना तो ये थोड़े से सॉफ्ट हैं, टूट भी जाएंगे। इसलिए पहले इनको निकाल के साइड में रख देंगे, अच्छे से ठंडा कर लेंगे। आप चाहें तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं या दूसरा तरीका ये है, इसको मैं तड़का भी लगा सकते हैं। तड़का लगाने के लिए आपको दो बड़े चम्मच लेना है तेल। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब इसमें एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे सफ़ेद वाले तिल। थोड़े से हम इसमें करी पत्ता डाल देंगे, आप चाहें तो इसमें राई भी डाल सकते हैं। और जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तभी आपको ये तड़का लगाना है, गर्म में नहीं लगाना है क्योंकि ये पेड़े काफ़ी सॉफ्ट होंगे और टूट जाएंगे। तो बस जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, ये हम सारी चीज़ें डालने के बाद इसमें डाल देंगे पेड़े को और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसे ऐसे फ्राई करेंगे। अगर आपको इसमें नमक कम लगता है, कुछ कम लगता है तो आप इसी दौरान ऊपर से इसमें डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद बस लास्ट में हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अगर आपको हल्का सा इसमें खटास पसंद है तो आप नींबू का रस भी इसमें डाल सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये बहुत ही टेस्टी एक कप पोहे से हमारा बहुत ही बढ़िया स्नैक्स बन के रेडी है। मैं गारंटी देती हूँ बहुत ही टेस्टी लगता है ये, एक बार बनाइए तो सही, आप इसे बार-बार बना के खाएंगे। आप बच्चों के टिफ़िन में भी इसको पैक करके रख सकते हैं। तो आज की मेरी वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।